प्रोफाइल दास के पुछ देने के की पॉसिबिलिटी आजूगा सो पीटी वाले आज दे शो दे विच थाडेनल शेयर करांगे साडेनल आज मजूद ने लैंड मा की इमिग्रेशन दे चीफ जस्मीत पार्टिया जी जिना ने री फाइलिंग दे विच बहुत वदिया रिस्पॉंस हांसिल कीता है इस पीटी वाले जड़े केसी ने उना नो तैयां लगन लगया विशायद ओना दा वीजा आना बोथ हुन दूर दी गल होगी तो उसी पीटी वाले केस दे फाइलिंग कीती है कितना दा रिस्पॉंस देख्या की कंक्लूड करोंगे और सी डेफिनिट्ली जनना दे स्कोर उन दूर अबवर साइड उनना दियां फाइन प्री टेन लगया रिस्पॉंस नहीं काई रहा था वेगवल्ट विखुन टीपांट आ शाथ गलापत जनना दे स्कोर फिफ्टी एग एगन अबव थो जनना दे स्कोर अर फिफ्टी है it is good enough and जे तुसी पोस्ट ग्राजवेट कोर्स लिए अप्लाए किता है 60 will be a good score but काफी सारे कॉलजी 55-58 ते भी admission दे रहेने but for visa purpose I feel 60 overall 60 and above will be a good score for post graduate courses so जो मैं analysis किता हो ही देख़्े है कि जे तुर स्कूर सट तो हुतते है तर results are coming very very positive 58 या 60 तो उत्ते है और जे तो लो है ता मतलब की 50-50 chances है गी है so किते ने किते PTE वाले फाइल्स ने भी higher English proficiency is being seen by Canada High Commission as compared to I let's also they want to see the best students जिननों वो वीजा दे सेक्ए so जिसमी जी 58 तो 60 वाले जड़े PTE वाले student हो की file लगा देने या इस तो काट वाले वेट करया करने सी बहुत चीज़ा matter कर दी है so percentage of marks भी matter कर देने so if you are you are having above 70% marks and your PTE score is 58 then you also have a bright chance of getting a visa मतलब की suppose अपने दोनों चीज़ा ही माड़ी है suppose अपने academics भी लो है और PTE score लो है then chance of getting the visa is 50-50 so suppose अपने academics थोडे लो है but PTE score 65 है then also you have a chance of getting visa suppose your academics are 85% and your PTE score is 56 then you also have a chance of getting the visa so ए देखना भाएगा student नो जदो उने अपना visa लोज करना but सारे student एक चीज जरूर ते आंच रखन की PTE file is always known as non-sds file and right now non-sds file ते थोड़ी जी सकती जरूर वरताई जा रही है a massive alone so if you want to really looking to get Canadian visa and you want to lodge your file under SDS then I will advise you to do IELTS only so students दोनों आप्षना थोड़े सामने जस्मीच जी ने clear करती है PTE दा स्टेटस की है किन्ने बैंट ते थोनों वदिया रिजल्ट आंदे है ते दूसरी option भी दास्ती जे तुसी कर सकते हों ता तुसी IELTS भी attempt कर सकते हों जे थोड़े कुल समा है गया तान्वाद Thank you so much